कि नमस्ते बच्चों कैसे हैं आप सब आशा करती हूं आप सब ठीक होंगे और घर रहेकर अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे बच्चों पिछले पार्ट में हमने बात की थी आपकी पुयम वाकिंग विट ग्रैनपार की आज हम करेंगे उसकी एक्सेसाइज इसको हमने नोट करना है जैसे फर्स सेंटेंस में है आरेन एट एन एपल आरेन ने एक सेब घाया यहाँ पर आरेन को क्या कर रखा है बोल्ड में लिखा हुआ है सेकंड है बच्चे फुटबॉल खेल गए थे यहाँ पर चिल्डन को बोल्ड में लिखा हुआ है तीसरा है वो कल दिल्ली गए थे दे को यहाँ पर बोल्ड किया है हमारे घर में तीन कम रहे हैं यहाँ अवर हाँस को बोल्ड लिखा गया है उपर दिये गए सेंटेंस में जो यह आरियन, चिल्डन, बे, आवर हाँस यह सब जो लिखा गया है यह हमारा सबजेक्ट है जिसके बारे में बात कीजा है जाती है वह हमारा सबजेक्ट होता है यह एक वर्ड भी हो सकता है और इक से जादा वर्ड भी हो सकते है यहाँ पर आरियन हमारा क्या है सबजेक्ट है और eight and apple हमारा क्या है? प्रेडिकेट है ऐसे ही Children were playing football Children subject है Were playing football प्रेडिकेट है They went to Delhi yesterday They हमारा subject है और went to Delhi yesterday हमारा प्रेडिकेट है ऐसे ही Our house has three rooms किसके बारे में बात की गई है? House के बारे में बात की गई है तो Our house हमारा subject है Has three rooms हमारा प्रेडिकेट है आगे आपको क्या करना है? Circle the subject subject को आपको circle करना है and underline the predicate in each sentence given below प्रेडिकेट को आपको underline करना है जैसे grandfather walks slowly यहाँ grandfather हमारा subject है तो हम इसको circle करेंगे और walks slowly हमारा प्रेडिकेट है तो इसको हम underline करेंगे second sentence में She sang a beautiful song किसने गाया beautiful song? लड़की ने She She हमारा subject है और sang a beautiful song एक प्रेडिकेट है third गीता speaks English fluently यहाँ गीता हमारा subject है तो इसको हम circle करेंगे और speaks English fluently को हम underline करेंगे क्योंकि यह हमारा प्रेडिकेट है ऐसे ही फोर्ट में Our garage is very big यहाँ पर किसके बारे में बात हो रही है? Garage के बारे में तो our garage होगा हमारा subject जिसको हम circle करेंगे और is very big होगा हमारा प्रेडिकेट जिसको हम underline करेंगे आगे चलते हैं फिफ्ट नमबर पे A large crowd greeted him at the airport किसके बारे में बात हो रही है? Crowd के बारे में तो a large crowd हमारा subject है and greeted him at the airport हमारा प्रेडिकेट है इसको हम underline करेंगे चलिए आएए एक प्यार इसी poem पढ़ते है Good manners Good manners होते हैं अच्छी आदते हैं Good manners are like flowers They have some magic parts Please, sorry, thanks I like money in the bank Use them and see how good you can be ये good manners foolوں की तरह होते हैं क्योंकि उनमें कुछ magical power होती है उनमें कुछ ऐसी शक्ती होती है कि वो सबको अपनी तरफ फींच लेती है और मना लेती हैं जैसे कि Please, Sorry, Thanks वो हमारे लिए पैसे की तरह है जैसे हम पैसे को अपने बैंक में रखते हैं तो ये words भी हमारे पैसे की तरह हैं जिने हम अपने बैंक में रख सकते हैं अपने पास Use them and see इनको प्रयोब करो और देखो कि आप कितने अच्छे बन जाओगे How good you can be तो आपको कौन-कौन से word यूज़ करने है पहला है Please जब भी आप किसी से कोई request करेंगे तो आप बोलेंगे Please P-L-E-A-S-E Please अगर आप से कोई गल्पी हो जाती है तब आप कहेंगे Sorry S-O-R-R-Y Sorry और अगर आपको किसी को अच्छा फील कराना है कि उन्होंने आपकी मदद की तो आप बोलेंगे उन्हे Thanks T-H-A-N-K-S Thanks Remember आप हमेशा यार रखें If you ask for something You usually say Please अगर आपको किसी से कुछ चाहिए तो आप request करेंगे Please के साथ If someone does something nice for you You say Thank You अगर किसी ना आपके लिए कोई अच्छा काम किया है तो आप उन्हें बोलेंगे Thank You If you do something wrong You say Sorry और अगर आप कोई गलती करते हैं तो आप बोलेंगे उन्हें Sorry चलिए आप खेलते हैं Game मेरे पास यहाँ पर कुछ slips है कुछ परजिया है और उनमें नमबर लिखे हुए है 2 to 31 2 से 61 और मैंने उन्हें एक डिबे में डाल दिया है बॉक्स में डाल दिया है अब आपको क्या करना है आपको एक परची उठानी है और उसमें से नमबर बोलना है कि क्या लिखा हुआ है और वो बताना है ठीक है, बाकी बच्चे भी उस number को क्या करेंगे, अपने पास note कर लेंगे, ठीक है, और मज़ेगी बात ये है, जब सारे number पूरे हो जाएंगे, जो इस box में हैं, तब भी कुछ ऐसे number बचेंगे, जो इस box में नहीं थी, आपको मुझे वो number बताने हैं, कि वो number क्या है, तो हमा त्वो 2, त्हर्डबले 3, फो उर 4, फिवे 5, सिख 6, सिवे 7, एइग 8, निने 9, T-E-N 10, E-L-E-V-E-N 11, T-W-E-L-V-E 12, T-H-I-R-T-E-N 13, F-O-U-R-T-E-N 14, F-I-F-T-E-N 15, S-I-X-T-E-N 16, S-E-V-E-N-T-E-N 17, E-I-G-H-T-E-N 18, N-I-N-E-T-E-N 19, T-W-E-N-T-Y 20, 21, T-W-E-N-T-Y 20, O-N-E-1 21, T-W-E-N-T-Y 20, T-W-O-2 22, T-W-E-N-T-Y 20, T-H-R-E-E-3 T-W-E-N-T-Y 20, F-O-U-R-4 24, T-W-E-N-T-Y 20, F-I-V-E-5 25, T-W-E-N-T-Y-S-I-X 6 26, T-W-E-N-T-Y-S-E-V-E-N 27, T-W-E-N-T-Y T-I-G-H-T 28, T-W-E-N-T-Y 10, I-N-E 9 29, T-H-I-R-T-Y 30, T-H-I-R-T-Y 30, O-N-E-1 31, अब जो हमारे नंबर्स बच गए थे, वो हैं, 32, 33, 34, 35, That's all for today, आज के लिए बस इतना ही, I hope आप सब को समझ आ गया होगा, आगे भी ऐसे ही वीडियो द्वारा आपनी पढ़ाई दारी रखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्स्क्राइब, Thank you. झाल